नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके चैनल Nai Umang में। आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं अभी राजस्थान होमगार्ड रिक्वायरमेंट 2020 की क्या अभी घोषणा हुई है कल 2 जून को, तो इसके बारे में हम संपूर्ण डिटेल से जानकारी जानेंगे, जैसे कि इसका Syllabus क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसकी सैलरी क्या है, और इसके लिए आपको यानी राजस्थान होमगार्ड रिक्वायरमेंट 2020 के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन कहाँ से आपको क्या है अप्लाई करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस जानकारी को। सबसे पहले बात करते हैं कि अभी इसको दोबारा निकाला गया है, पहले ही निकाली गई थी राजस्थान होमगार्ड रिक्वायरमेंट 2020। राजस्थान में क्या होमगार्ड स्वयंसेवकों पद पर निकली 2500 भर्तियों के लिए आवेदन प्रक्रिया 10 जून से शुरू होने वाली है। इससे पहले 7 अप्रैल से शुरू होना था, लेकिन कोरोना वायरस संक्रमण फैलने और लॉकडाउन के चलते आवेदन की प्रक्रिया टाल दी गई थी। अब क्या इसका पुनः नोटिफिकेशन आया है 2 तारीख को। इच्छुक उम्मीदवार क्या 10 जून से लेकर 9 जुलाई रात 12 बजे तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। साथ ही आपको इसका बिना किसी अंतिम दिन के क्या है वेट किया, आपको क्या जल्द से जल्द इसको अप्लाई कर देना है। तो अब इसके बारे में संक्षिप्त डिटेल देखते हैं। इसको इसका जो विभाग क्या नाम है, निदेशालय गृह रक्षा राजस्थान जयपुर। पद का नाम क्या है, होमगार्ड है यानी स्वयं सेवक। पदों की संख्या कितनी है, 2500 है। योग्यता क्या है, योग्यता 8वीं पास है। अगर आप 8वीं पास है और आपकी उम्र 18 से 35 वर्ष है तो आप इसके लिए क्या है अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं आगे, आवेदन प्रक्रिया क्या है, ऑनलाइन प्रक्रिया क्या है, इसकी मान्य होगी। और आवेदन शुरू होने की तिथि है 10 जून। पहले ये 7 अप्रैल को शुरू होना था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण क्या इसको लॉकडाउन के चलते इसको टाल दिया गया था। अब ये 10 जून से दोबारा आरंभ हो गए और लास्ट डेट क्या आपकी 9 जुलाई, यानी 9 जुलाई रात 12 बजे तक आप क्या है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क की बात करें तो राजस्थान होमगार्ड के लिए आपकी जो शुल्क है वो क्या है, सामान्य यानी जनरल और ओबीसी के लिए 200 रुपये है और अनुसूचित जाति यानी एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस, एमबीसी वर्ग के लिए क्या एक सौ पचहत्तर रुपये है, यानी आपकी क्या है फॉर्म की फीस है। बढ़ते आगे सिलेक्शन प्रोसेस। तो राजस्थान होमगार्ड का जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो उसमें क्या क्या होगा। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन और फिर आपके क्या होगा सर्टिफिकेट है वो क्या है वेरिफिकेशन होंगे। फिर आपका एक फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, वो पास कर दो, फिर आपका क्या होगा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, फिर स्पेशल एबिलिटी होगी। तो इनके अलग अलग अंक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब इनके अंकों के बारे में करते हैं कि क्या क्या इनमें होगा, क्या क्या इनमें अंक है। सबसे पहले आपका क्या होगा, जो सर्टिफिकेट का जो होगा यानी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो क्या क्या हुआ उसमें, तो उसमें आपसे शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र मांगे जाएंगे। संबंधित जिले, नगर पालिका, तहसील का यानी मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। संबंधित नगर निगम, नगर परिषद, नगर पालिका एवं सीमा गृह रक्षा कंपनी मुख्यालय की तहसील नगर पालिका क्षेत्र में गत तीन वर्षों से निवास करने का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। उसके बाद आपके पास आयु प्रमाण पत्र होना चाहिए। फिर आपके पास विशेष योग्यता संबंधित प्रमाण पत्र होना चाहिए। फिर आपके पास संबंधित जिला पुलिस अध्यक्ष द्वारा जारी पुलिस सत्यापन जो छह माह से अधिक पुराना न हो, यानी आप पे कोई केस वेस तो नहीं चल रहा है वो होना चाहिए। उसके बाद आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए और अगर आप शहरिया क्षेत्र से संबंधित हैं तो उसका प्रमाण पत्र होना चाहिए। महिला के लिए क्या विधवा मामले में पति की मृत्यु का एवं विभिन्न विवाह के मेल में विवाह विच्छेदन का सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र होना चाहिए। भूतपूर्व सैनिक सक्षम अधिकारी द्वारा जारी सेवानिवृत्ति प्रमाण पत्र होना चाहिए। शारीरिक दक्षता में सम्मिलित होने हेतु चिकित्सक में शारीरिक रूप से योग्य होने का प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी मेडिकल होना चाहिए। अब बात करते हैं इसके फिजिकल स्टैंडर्ड में क्या क्या होगा। तो फिजिकल स्टैंडर्ड में एक तरफ आपको जनरल यानी सामान्य क्षेत्र के लिए, दूसरी तरफ आपके जो बारह जिले का जो शहरी क्षेत्र है उसके लिए है। पहले बात करते हैं मिनिमम हाइट की, तो मेल की एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल की एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए जनरल क्षेत्र के लिए। अगर शहरिया क्षेत्र में बात करें तो मेल की 160 सेंटीमीटर और फीमेल की 145 सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब बात करते हैं चेस्ट मेल की, तो छियासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। क्या है, छाती फुलाने के बाद आपका छाती का साइज है वो छियासठ छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए। बिना छाती फुलाए आपकी इक्यासी सेंटीमीटर छाती होनी चाहिए। अगर बात करते हैं शहरिया क्षेत्र में तो सेवेंटी नाइन होनी चाहिए एग्जाम्पशन यानी विद एक्शन यानी फुलाने के बाद, और फुलाने से पहले आपकी चौहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए। अब बात करते हैं वेट। वेट होना चाहिए फीमेल का ओनली साढ़े सैंतालीस किलो फीमेल होनी चाहिए जनरल में, और शहरिया क्षेत्र में तियालीस किलो होना चाहिए। इसके अलावा अब बात करते हैं पीईटी यानी फिजिकल एजुकेशन टेस्ट, जिसमें आपकी रनिंग होगी और इसमें आपका तीस मार्क्स का ये जो रनिंग होगा वो होगा। तो पुरुषों के लिए सबसे पहले एक हज़ार मीटर की दौड़ होगी, टाइम और मार्क्स। अगर आप ये दौड़ यानी हज़ार मीटर तीन मिनट चालीस सेकंड में दौड़ते हैं तो आपको पंद्रह मार्क्स मिलेंगे। अगर आप हज़ार मीटर दौड़ तीन मिनट बीस सेकंड में दौड़ते हो तो आपको तेईस मार्क्स मिलेंगे। अगर आप यही दौड़ तीन मिनट दस सेकंड में दौड़ते हो तो आपको तीस के तीस मार्क्स है वो आपको मिल जाएंगे। अब बात करते हैं फीमेल के बारे में, तो फीमेल अगर चार मिनट तीस सेकंड में अगर ये दौड़ पार करती है तो पंद्रह मार्क्स, तीन मिनट चालीस में अगर ये दौड़ पार करती है तेईस मार्क्स, और तीन मिनट पंद्रह सेकंड में अगर ये दौड़ पार करती है तो तीस मार्क्स आपको मिल जाएंगे। अब बात करते हैं स्पेशल एबिलिटी, यानी ये आपकी बीस मार्क्स की होगी। देखते हैं इसमें क्या क्या होगा। इसमें अगर आपके पास एनसीसी का जो प्रमाण पत्र है यानी ए ग्रेड का तो चार मार्क्स, बी ग्रेड का तो छः मार्क्स और सी ग्रेड का तो आठ मार्क्स, यानी टोटल आपका क्या है आठ मार्क्स का होगा, मैक्सिमम मार्क्स होंगे आपके एनसीसी प्रमाण पत्र के। अब बात करते हैं कंप्यूटर शिक्षा हेतु आरकेसीएल यानी राजस्थान नॉलेज कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा प्रदत्त आरएससीआईटी यानी Rajasthan state certificate in information technology प्रमाण पत्र अथवा राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान यानी एन ई एल I T भूतपूर्व D O E A C C society द्वारा प्रदत्त कंप्यूटर शिक्षा यानी आपके पास कंप्यूटर का डिप्लोमा है तो उसके लिए आपको तीन मार्क्स मिलेंगे। अब आगे बात करते हैं, अगर आपने इसमें आईटीआई कर रखी है और आपके पास ये डिप्लोमा है electrician, fitter, plumber, welding, motor में गाड़ी मैकेनिक, डीजल मैकेनिक, पेंटर, तो ये किससे होना चाहिए, एनसीवीटी से आपके पास अगर कोई प्राप्त जो आईटीआई का डिप्लोमा है तो आपको दो मार्क्स मिलेंगे। अब बात करते हैं आगे, अगर आपने खेल में भाग ले रखा है और आपके पास ये प्रमाण पत्र है यानी नेशनल लेवल का है तो चार अंक मिलेंगे और स्टेट लेवल का तो आपको दो अंक मिलेंगे, यानी मैक्सिमम चार अंक का होगा। अब बात करते हैं स्काउट प्रमाण पत्र की। स्काउट प्रमाण पत्र अगर आपके पास राष्ट्रपति पुरस्कार है तो पाँच मार्क्स मिलेंगे, स्टेट पुरस्कार है तो आपके पास तीन मार्क्स मिलेंगे और तृतीय सोपान उत्तीर्ण है तो आपको दो मार्क्स मिलेंगे, यानी टोटल ये पाँच मार्क्स का होगा आपका मैक्सिमम। अब बात करते हैं लाइसेंस के बारे में। अगर आपके पास भारी मोटर वाहन चालक का जो लाइसेंस है तो आपके पास तीन और लाइट का भी आपको तीन अंक मिलेगा, यानी आपके पास लाइसेंस होना चाहिए और ये मैक्सिमम तीन मार्क्स का ही होगा। अब बात करते हैं फाइनल सिलेक्शन के बारे में। तो फाइनल सिलेक्शन के लिए आपको क्या है, जो शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी उसमें आपको बीस अंक चाहिए और विशेष योग्यता में आपको बीस अंक चाहिए, तो तीस और बीस मिला के आपको पचास अंक होने आपके चाहिए। अब बात करते हैं कि इसकी सैलरी क्या होगी। तो सैलरी आपकी होगी होमगार्ड की छः सौ तिरानवे रुपये होगी पर डे के हिसाब से, तो तीस से गुणा कर लो यानी बीस हज़ार के आसपास आपकी जो सैलरी है वो होगी। और अगर फोर्थ ग्रेड स्टाफ में भर्ती होती है तो आपको पाँच सौ नब्बे रुपये पर डे के हिसाब से मिलेंगे। बात करते हैं आवेदन शुरू यानी आपको होमगार्ड राजस्थान होमगार्ड के लिए आवेदन कैसे करना है। तो आवेदन करने से पहले आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको एक I S S O I D बनानी पड़ेगी। राजस्थान होमगार्ड भर्ती विज्ञापन में कहा गया कि आवेदन फॉर्म भरने के लिए आपसे S S O I D number मांगा जाएगा। इसके लिए जरूरी कि आप पहले संबंधित वेबसाइट यानी S S O dot Rajasthan dot government dot in पर जाकर S S O I D बनाए। यह प्रक्रिया निःशुल्क होगी। एस एस ओ I D आवेदक को ऑनलाइन आवेदन करते समय ई मित्र कियोस्क को उपलब्ध करवाना आवश्यक होगा। अब बात करते हैं आधिकारिक वेबसाइट से अगर आप इसको कैसे करना है आवेदन। एस एस ओ I D बनाने के बाद उम्मीदवार को सरकार की आधिकारिक वेबसाइट कौन सी है, recruitment two dot Rajasthan dot government in पर जाकर आपको क्या ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। यदि उम्मीदवार खुद से ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकता तो राज्य सरकार के अधीन संचालित ई मित्र कियोस्क के माध्यम से तीस रुपये का शुल्क और अठारह प्रतिशत जीएसटी देकर आवेदन करा सकता है।
और आवेदन आपके क्या है, सिर्फ ऑनलाइन ही मान्य होंगे। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी राजस्थान होमगार्ड जो रिक्वायरमेंट 2020 में आपकी निकली हुई है 2500 पोस्ट के लिए, उसके बारे में। अगर आपको इसके बारे में कुछ और जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आज की जानकारी बस इतना ही, धन्यवाद।